हेलो बच्चों, the question is a person wear convex lens for proper vision without glass the image of object is produced. Option A on blind spot, on yellow spot, in front of retina, behind the retina. देखो बच्चों, अगर पर्सन, अगर कोई पर्सन convex lens पहनता है, अगर कोई पर्सन convex lens पहनता है proper vision के लिए, proper vision के लिए, तो बच्चों उसे एक डिजीज होता है, आई डिजीज, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, हाइपरमेट्रोपिया। क्या कहते हैं बच्चों? हाइपरमेट्रोपिया। और हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है बच्चों, तो जो लॉन्ग डिस्टेंस जो होती है, दूर वाली चीज, दूर वाली चीज तो इसको दिखती है, लेकिन नजदीक वाली जो होती है शॉर्ट डिस्टेंस, बच्चों जो ये शॉर्ट डिस्टेंस होती है ना बच्चों, इनको नहीं दिखती है। तो इनको हाइपरमेट्रोपिया में क्या दिखती है बच्चों, दूर वाली चीज दिखती है, लेकिन जो शॉर्ट डिस्टेंस वाली होती है वो चीज इसको नहीं दिखती है। अब जो दूर वाली चीज जो दिखती है और शॉर्ट डिस्टेंस जो नहीं दिखती है, तो हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है बच्चों कि जैसे सपोज मान के चलो मैं अगर आई का डायग्राम बनाऊं तो आई का डायग्राम कुछ इस तरह से है, ठीक है, और यहाँ पे क्या बच्चों retina, सपोज मान के चलो retina, तो इमेज जो बनती है बच्चों, ये इमेज जो बनती है ये बिहाइंड द मिरर बनती है। कि कहाँ बनती है? बिहाइंड द retina. कहाँ बनती है बच्चों? Behind the retina, behind the retina, behind the retina. जो हाइपरमेट्रोपिया में जो इमेज बनती है बच्चों, ये कितना बनती है? दूर बनती है, retina से दूर बनती है। इसको पास लाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, convex lens, convex lens converging lens होता है, तो इस लाइट को कन्वर्ज करके फिर retina पे ऐसे लेके चले जाता है, तो आदमी आसानी से देख पाता है। ओके, तो हाइपरमेट्रोपिया में कौन सा लेंस यूज होता है बच्चों? Convex lens. और हाइपरमेट्रोपिया में इमेज कहाँ बनता है? बिहाइंड द मिरर। कहाँ बनता है? बिहाइंड द retina. कहाँ बनता है बच्चों? बिहाइंड द retina. तो हमसे पूछा a person wear convex lens for proper vision without glasses the image of object is produce. देखो बच्चों, अगर कोई पर्सन convex lens पहना है तो उसका मतलब उसे कौन सा डिजीज है बच्चों? हाइपरमेट्रोपिया। हाइपरमेट्रोपिया तो मतलब उसके नजदीक वाली, दूर वाली चीज दिखती है, नजदीक वाली चीज नहीं दिखती है। ठीक है बच्चों, तो इसकी जो हाइपरमेट्रोपिया में इमेज कहाँ बनती है बच्चों? बिहाइंड द मिरर। इसको सही करने के लिए कौन सा पर्सन, जो पर्सन है कौन सा लेंस लगाता है बच्चों? convex lens लगाता है। ओके, तो the image of object is produce on blind spot, blind spot कोई इमेज ही नहीं बनती। On yellow spot no, in front of retina no. तो बच्चों कहाँ बनता है? बिहाइंड द retina. तो बच्चों the correct option is option D.